Hello dear students, welcome to Socio Point. बच्चों, आज हमारा टॉपिक है Historical Materialism यानी कि ऐतिहासिक भौतिकवाद। ठीक है, ये मार्क्स का एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इससे पहले हमने मार्क्स के जो भी आ, उनकी थ्योरीज़ के बेसिस होते हैं, मार्क्सियन व्यू के जो भी बेसिस हैं वो सारे हमने कवर कर लिए हैं एक एक करके। ठीक है, और हिंदी में कहेंगे कि मार्क्स के जो आधार हैं, मार्क्स की अवधारणा के जितने भी आधार हैं, ठीक है, उन पर हमने वीडियोस बनाए हैं। तो कोई भी मार्क्स की अगर आप थ्योरी देखते हैं तो पहले उसको देखना ज़रूरी है। और इससे जस्ट पहले आपका एक वीडियो आया था डायलेक्टिसिज्म पर, बहुत ही बेस्ट वीडियो है आपका, ठीक है, हिंदी में कहते हैं द्वंद्ववाद, ठीक है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वो आपको समझना ही पड़ेगा, उनकी सारी थ्योरी में वो अप्लाई होता है। ठीक है, इस थ्योरी में भी अप्लाई होगा। उम्मीद करती हूँ कि आपने देख लिया होगा, बट फिर भी मैं एक छोटा सा आपको डिस्क्राइब कर देती हूँ उसके बारे में। द्वंद्ववाद या डायलेक्टिसिज्म जो आपके मार्क्स देते हैं डायलेक्टिसिज्म, ठीक है, वो सारा मैंने आपको बताया हुआ है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। मार्क्स कहते हैं कि हर एक स्टेज में एक वाद होता है, ठीक है, जिसे बोलते हैं थीसिस, ठीक है, और इस थीसिस की कुछ विरोधी शक्तियाँ आ जाती हैं, ठीक है, जो इस थीसिस का क्या करती हैं, विरोध करती हैं, यानी कि इस वाद का विरोध करती हैं। तो इस वाद की विरोधी शक्तियों को हम क्या कहते हैं, प्रतिवाद या एंटीथीसिस। तो ये आपकी एंटीथीसिस है। तो मार्क्स कहते हैं हमेशा ऐसे ही होता है, सोसाइटी में कुछ वाद यानी कि थीसिस मौजूद होते हैं और कुछ समय बाद, कुछ टाइम बीतने के बाद उनके कुछ एंटीथीसिस सोसाइटी में पैदा हो जाते हैं जो उस थीसिस का, उस पहले वाली स्टेज का विरोध करते हैं। तो जब इन दोनों में क्या होता है, टकराव होता है थीसिस और एंटीथीसिस में, तो इन दोनों के समन्वय से एक नई अवस्था आ जाती है, एक नई चीज़ आ जाती है, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, सिंथेसिस, यानी कि क्या, संवाद, हिंदी में कहते हैं संवाद। ये एक नई अवस्था आ जाती है और सोसाइटी में हमेशा ऐसे ही चलता रहता है। अब ये एक नई अवस्था है, ये कुछ समय बाद पुरानी हो जाएगी, इस ये फिर क्या बन जाएगी, संवाद से बदल के वाद बन जाएगी और फिर से इस वाद की विरोधी शक्तियाँ आएंगी और उनसे टकराव होगा और उन विरोधी शक्तियों का और इस वाद का, यानी कि प्रतिवाद का और वाद का जब आ, संघर्ष होगा आपस में, तो फिर से एक नई शक्ति आ जाएगी जिसे हम कहेंगे संवाद। ठीक है, तो इस तरीके से सोसाइटी में प्रोसेस चलती रहती है, संवाद थोड़े समय बाद वाद बदल जाता है। तो इस तरीके से द्वंद्ववाद की प्रक्रिया या डायलेक्टिक्स सोसाइटी में चलता रहता है। तो यही यही कॉन्सेप्ट इस आपका जो Historical Materialism है इसमें अप्लाई होगा। ठीक है, यानी कि ये कहते हैं कि कुछ यहाँ पे स्टेजेस चलती हैं, उन स्टेजेस की कुछ प्रतिरोधी शक्तियाँ पैदा होती हैं जिन्हें प्रतिवाद या एंटीथेसिस कहते हैं, और उन दोनों के समन्वय से सोसाइटी में हमेशा एक नई स्टेज आ जाती है। तो इस चीज़ को आप पहले माइंड में रखोगे, ठीक है। इसको अब माइंड में रखो और अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो उससे पहले वाला वीडियो डिटेल्ड में है, उसको देख लो, ठीक है। उसके बाद फिर हम इसमें आगे समझते हैं ये टॉपिक, ठीक है। ऐतिहासिक भौतिकवाद या Historical Materialism. Historical Materialism जो है मार्क्स का कॉन्सेप्ट, जिसमें वो पूरे इतिहास को, पूरी हिस्ट्री को फाइव पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। उनके फाइव फेजेस डिवाइड करते हैं, पांच स्टेजेस, ठीक है, पांच अवस्थाएं, और इस तरीके से उन अवस्थाओं के बारे में संबंध बताते हैं और इस तरीके से बताते हैं कि कैसे विकास हुआ, और साथ में वो क्या करते हैं, इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या प्रस्तुत करते हैं, मटेरियलिस्टिक एक्सप्लेनेशन ऑफ हिस्ट्री हमारे सामने प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि आज तक आप जितना इतिहास देखते आ रहे हो तो इतिहास में आप क्या पढ़ते हो कि कौन राजा कब आया, किसने कहाँ पर शासन किया, किसने किसको हराया, कौन पराजित हुआ और कौन जीता, ठीक है, कहाँ पर शासन किया, कितने राज्यों को अपने अधीन किया। तो इस तरीके की बातें आप इतिहास में पढ़ते चले आ रहे होते हो। लेकिन इसमें कुछ कुछ वर्ग की, आप इसमें आपने जो उच्च वर्ग था समाज में उसके बारे में तो सब कुछ जान लिया, लेकिन आपने एक वर्ग की अवहेलना कर दी जो सोसाइटी में, जिसे हम, जिसे मार्क्स शोषित कहते हैं, है ना, एक्सप्लॉयटेड कहते हैं। तो वो कहते हैं उनके समाज के बारे में तो किसी ने जाना ही नहीं, है ना। तो वो कहते हैं कि इतिहास अगर आप पूरा देखो शुरू से लेके अंत तक, तो उसको वो कहते हैं वो पांच अवस्थाओं में हम डिवाइड कर सकते हैं, और ये जो अवस्थाएं हैं ये किसी खास कारणों से बदलती हैं, कोई खास कारण होता है इसीलिए ये अवस्था बदल करके ये आ जाती है, फिर ये बदलती है, नेक्स्ट आ जाती है, ठीक है। तो अभी हम जानेंगे आगे कि इसमें इन्होंने ऐसा क्या बताया, ठीक है। और साथ में इसको भी आप जान जाओगे कि इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या कैसे प्रस्तुत की उन्होंने, क्यों कहते हैं कि मटेरियलिस्टिक एक्सप्लेनेशन दिया। जो मटेरियलिस्टिक देख रहे हो ना, भौतिकवाद वर्ड, तो ये यूज़ क्यों किया, ये सब आप अभी जान जाओगे, ठीक है। ये आप देख रहे हो, ठीक है, संपूर्ण इतिहास के पांच भाग, ठीक है, ये आपके टोटल फाइव स्टेजेस हो गए। तो जो आपका सबसे पहले लिखा हुआ है मीन्स, एक सेकेंड, तो इस तरीके से आप ये डायग्राम देख सकते हो। इसमें जो ये फर्स्ट लाइन है ये पूरी ये हेडिंग है, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, मीन्स, यानी कि मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। ये बहुत सारी स्टेजेस लिखी हुई हैं, ये सारे नीचे की, है ना, ये स्टेजेस हैं। और ये क्या है, रिलेशंस ऑफ प्रोडक्शन, यानी कि उत्पादन के संबंध, उत्पादन के साधन, ये बहुत सारी जो अवस्थाएं स्टेजेस आए, और ये रिलेशंस ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है।
बहुत सारी चीज़ें आप लोग पहले भी क्लियर कर चुके हो, ठीक है। जैसे कि मार्क्स का मानना है कि ये जो बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस आई हैं अलग अलग, ये सारी स्टेजेस क्यों आई, ये अलग क्यों हो गई, पूरी एक ही स्टेज क्यों नहीं चलती आई अभी तक, है ना। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है, क्लियर कर लो अपने दिमाग में, कि मीन्स ऑफ प्रोडक्शन बदल गया, जिसकी वजह से क्या हुआ, स्टेजेस बदल गए, रिलेशंस बदल गए लोगों के। जब हम हथियार को मीन्स की तरह इस्तेमाल कर रहे थे प्रोडक्शन के, उत्पादन के साधन के रूप में हम हथियारों को, वेपन्स को इस्तेमाल कर रहे थे, तो लोगों के संबंध ऐसे थे और ये स्टेज ऐसा था। जब हमने खेती और पशुपालन करना शुरू किया, फार्मिंग एंड एनिमल हस्बेंड्री, तो लोगों के रिलेशंस बदल गए, यहाँ पर मालिक और दास आ गए और इसकी वजह से पूरा स्टेज भी बदल गया। तो इस तरीके की कुछ बातें हैं, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग समझना शुरू करते हैं। आप लोग देख रहे हो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच स्टेजेस की बात की है इन्होंने। सबसे पहले स्टेज में वो कहते हैं, ये पूरा इतिहास है आपका, है ना, शुरू से लेकर के एंड तक पूरा आज तक का इतिहास है आपका ये, ठीक है। देखो पहले वाले में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहला युग था जिसमें हम लोग, हम लोगों का आ, क्या हालत थी लोगों की समाज में कि लोग आ, सिर्फ और सिर्फ खाना इकट्ठा करते थे, खाना खाते थे, ठीक है, शिकार करते थे और जो भी फल सब्जियां जो भी उन्हें डायरेक्ट नेचर से मिल रही थी वो सारी चीज़ों का कंजम्पशन कर रहे थे, वो सारी चीज़ें वो लोग इस्तेमाल कर रहे थे और इधर उधर घूमते रहते थे, ठीक है। और उस समय लोगों में कम्युनिकेशन शुरू नहीं हुआ था, जिसकी वजह से समाज में कोई भी ऊंच नीच का भी विभाजन नहीं हुआ था, कोई भी वर्ग नहीं था, कोई भी क्लास नहीं था, ना ही किसी की कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट था कि ये इतना ज़मीन मेरा है, ठीक है, यहाँ पर मेरा ये अधिकार है, ऐसा कुछ नहीं था। लोग अपना शिकार करते थे और शिकार के लिए, शिकार की तलाश में इधर उधर घूमते थे, ना ही कोई इंस्टीट्यूशन था, ना ही कोई ग्रुपिंग थी, कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो ये आपका पहली अवस्था में कुछ इस तरीके की कंडीशन थी जिसकी वजह से रिलेशंस कोई नहीं थे लोगों में, इसीलिए कोई भी वर्ग डिवाइड नहीं था, कोई भी क्लास डिवाइड नहीं थी, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, क्लासलेस सोसाइटी। इस टाइम की सोसाइटी को हम क्या कहते हैं, क्लासलेस सोसाइटी या वर्ग विहीन समाज, ठीक है। और इस स्टेज को क्या नाम दिया, प्राचीन साम्यवादी अवस्था, ठीक है, प्राचीन साम्यवादी अवस्था या प्राचीन साम्यवाद का युग, ओरिएंटल कम्युनिज्म, ठीक है। कम्युनल, कम्युनल होता है कम्युनलिज्म, तो वो नहीं है यहाँ पे, कम्युनिज्म है, ठीक है। तो यहाँ पर फिर जब इस तरीके से काम चलता रहा, फिर धीरे-धीरे लोगों ने क्या किया, पत्थरों में धार लगाना शुरू की, पहियों का आविष्कार करना शुरू किया। धीरे-धीरे पहिए, है ना, लोगों ने जानना शुरू किया कि ये सब भी हो सकता है, इस तरीके से हम अपने काम को आसान बना सकते हैं।
जानवरों को मारने में तकलीफ़ हो रही है, हम क्या करते हैं, हथियार की सहायता से जानवरों को मारते हैं। कुछ एक लोगों को दिमाग आ गया और उन लोगों ने क्या किया, इस अवस्था के अंत तक आते आते हथियार का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। ठीक है, तो जो आपका फर्स्ट स्टेज था इस समय की कैपिटल क्या बन गया, पूंजी क्या बन गया। पूंजी मीन्स चीज़ों को प्रोडक्ट, प्रोडक्शन करने का, चीज़ों को उत्पादित करने का एक साधन, ठीक है, जिसके, जिसकी सहायता से हम अपने पास ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट रख सकते हैं। तो यहाँ पर प्रॉफिट क्या होगा कि आप आसानी से जानवर को मार लो, तो उसके लिए हथियार आपके पास आ गए तरह तरह के, आपने हथियार भाले वगैरह बनाने शुरू कर दिए। तो इस अवस्था के अंत तक आते आते आपके पास हथियार आ गए। ठीक है, फिर क्या हुआ, धीरे धीरे लोगों ने क्या किया, हथियार जिनके पास आ गए वो कुछ एक ग्रुप था, है ना, मान लो सौ लोग हैं तो सौ में से दस को हथियार बनाना आ गया। ठीक है, अब वो दस लोग पूरी सोसाइटी में शक्तिशाली हो गए, पावरफुल हो गए। ठीक है, अब उनके पास हथियार हैं तो वो ताकतवर हैं समाज में। ठीक है, तो इस तरीके से शक्ति का केंद्रीकरण जो कि उत्पादन के साधन है, ठीक है, उत्पादन के साधन क्या है, हथियार। तो उसकी वजह से अब इन इस समाज में मान लो सौ लोग थे तो उसमें से दस लोगों के पास शक्ति आ गई, क्योंकि अब ये हथियार की सहायता से लोगों को लोगों को भी अपने आ, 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 क्या कर सकते हैं, मीन्स लोगों को भी परेशान कर सकते हैं, लोगों का भी एक्सप्लॉयटेशन कर सकते हैं, उनके पास अगर शिकार है तो उनसे भी छीन सकते हैं। तो इस तरीके की कुछ बातें थी। अब इनके पास हथियार आ गए तो यहाँ पर क्या हुआ, एक नए शक्तिशाली वर्ग का उदय हो गया, जिस जो कौन था, जिसके पास हथियार थे। ठीक है, फिर उन्होंने देखा कि हम इधर उधर घूमते भटकते रहते हैं शिकार की तलाश में, हमारे पास तो अब हथियार भी है, तो हम क्या करते हैं, इन जो जानवर हैं इनको हथियार के बल पर हम इनको अपने इनको पालने का काम कर सकते हैं और इनसे जो भी चीज़ें हमें प्राप्त हो सकती हैं, है ना, वो चीज़ हम इकट्ठा कर सकते हैं, ले सकते हैं, है ना। तो जैसे मुर्गियाँ हो गई, है ना, गाय हो गया, तो इस तरीके की चीज़ें, मतलब जिससे भी वो लोग जिससे भी उन्हें फ़ायदा हो सकता है, उन पशुओं को पालने लगे और साथ में उन्होंने एक जगह रहना शुरू कर दिया। ठीक है, तो उन प्राइवेट प्रॉपर्टी का भी कॉन्सेप्ट आ गया और उन्होंने वहाँ पे खेती करनी भी शुरू कर दी। देखा उन्होंने कि अनाज भी हम उगा सकते हैं और उससे भी खा सकते हैं, तो उन्होंने क्या किया, जब एक जगह रहना शुरू कर दिया और उन्होंने देखा कि हम अनाज उगा भी सकते हैं, हम बीजों को इकट्ठा कर सकते हैं और उसको एक जगह पर भी हम उगा सकते हैं, तो इस तरीके से खेती का और पशुपालन वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे शुरू हुआ।
अब उन्हें खेती और पशुपालन करना है तो यहाँ पर जो ताकतवर लोग थे उन्होंने कहा, कहा सोचा कि मान लो इतनी बड़ी सोसाइटी है तो इन्होंने जो ताकतवर थे इन्होंने अपना अपना पार्ट ले लिया, ठीक है, इसका पूरा डिवीज़न कर लिया और ये प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट आ गया कि हमारी ज़मीन है ये। अब यहाँ पर सारी ज़मीन तो इन लोगों ने ले ली, ठीक है, देखो शुरुआत हो गई प्राइवेट प्रॉपर्टी की, ज़मीन हथियाने की और शक्तिशाली वर्ग के उदय होने की। समाज में एक ऐसा वर्ग जो शक्तिशाली था किस आधार पर, क्योंकि वो उत्पादन के साधन थे उसके पास, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन थे, ठीक है। तो अब इस इसने लैंड ले लिया, लैंड भी तो प्रोडक्शन का एक मीन्स है, उत्पादन का साधन, मान लो ये है, इन्होंने डिवाइड कर लिया, ये किसी का, ये किसी का, ये किसी का है ना। तो बाकी अगर ये पांच लोग हैं, छः लोग, इन्होंने अपना ये ले लिया है तो क्या होगा, बाकी लोगों का क्या होगा, बाकी लोग क्या करेंगे, इस पर इनका हेल्प करेंगे आकर के, वो भी खुशी खुशी हेल्प नहीं करेंगे, ये उनको दास बनाएंगे। ये ये क्या करेंगे, अब यहाँ पर कुछ लोगों की खरीद फरोख्त शुरू करेंगे, ठीक है, लोगों का एक्सप्लॉयटेशन करेंगे, ठीक है, कहेंगे कि ये ज़मीन तो हमारी है, तुम खाओगे क्या, मेरे यहाँ काम करो आकर के, हम तुम्हें खाना देंगे और तुम यहीं रहोगे, ठीक है। तो इस तरीके से प्रॉपर्टी का डिवीज़न हो गया, लैंड का डिवीज़न हो गया, यहाँ पे खेती और पशुपालन शुरू हुआ और यहाँ पर एक मालिक बन गया और बाकी दास बन गए। एक मालिक का मतलब कुछ एक लोग मालिक की कैटेगरी में आ गए और बाकी दास की, ठीक है। अब जिस जिसके पास ज़्यादा दास होंगे वहाँ पर ज़्यादा काम हो सकता है, वहाँ पे ज़्यादा काम किया जाएगा और ज़्यादा प्रोडक्शन होगा। तो इसलिए हज़ारों लाखों की संख्या में दास दासियों को ख़रीदा बेचा जाने लगा और उनको बहुत ज़्यादा अमानवीय तरीके से, इनह्यूमन तरीके से ट्रीट किया जाने लगा, ठीक है। और जिसके पास ज़्यादा दास थे उसकी शक्ति, उसका स्टेटस सोसाइटी में हाई माना जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत दयनीय दशा थी। दास को अपने यहाँ रखते थे, उसको शादी वगैरह नहीं करनी, शादी करेंगे तो उसकी फैमिली इंक्रीज़ होगी तो मालिक के ऊपर बोझ बढ़ेगा, उनके उनका उनका उनको खाना देना पड़ेगा। तो इस तरीके से दासों की हालत बहुत ख़राब थी, है ना। लेकिन ये था कि मालिक की ज़िम्मेदारी थी कि वो दास को ज़िंदा रखे, तभी तो उससे काम ले सकता है। तो यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर मीन्स बदल गया, अब यहाँ पे खेती और पशुपालन से सारी चीज़ों की पैदावार होने लगी। तो यहाँ पे क्या हुआ, रिलेशंस भी बदल गए। अब यहाँ पे दासों की ज़रूरत हो गई, तो एक जिसके पास सब कुछ है, रिसोर्सेस की अवेलेबिलिटी है, वो मालिक बन गया, जो उसके यहाँ काम कर रहा है वो दास बन गया, ठीक है। तो इससे एक नया स्टेज आया जिसे हमने कहा एज ऑफ स्लेवरी, यानी कि दास युग, ठीक है। तो यहाँ पर मार्क्स कहते हैं कि कैसे सोसाइटी में एक द्वंद्व चलता रहता है, ठीक है। यहाँ पे लोगों ने कहा अब तो हमारे पास हथियार है, अब हम क्यों इधर उधर घूमें और क्यों इतनी मुश्किल झेलें। अब हम क्या करेंगे, एक ही जगह रहेंगे। तो ये कुछ हो गया एंटीथीसिस यानी कि प्रतिवाद, और ये बन गया क्या, वाद, ठीक है। तो उससे एक नया संश्लेषण आया जिसे हम क्या कहेंगे, संवाद, यानी कि ये वाली स्टेज, ठीक है, ये संवाद हो गया, ये सिंथेसिस हो गया, है ना। तो इससे आप कनेक्ट करो पहले वाली जो आपने पढ़ी है कॉन्सेप्ट डायलेक्टिसिज्म को, बिल्कुल आप इसको क्या करते जाओगे, कनेक्ट करते जाओगे। और जब भी Historical Materialism बताओगे तो आप उसमें द्वंद्ववाद बताते हुए चलोगे, डायलेक्टिसिज्म बताते हुए चलोगे, जो कि मार्क्स ने दिया है वो वाला डायलेक्टिसिज्म, ठीक है। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। तो इस तरीके से एक नया स्टेज आ गया। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, खेती से बड़ा फ़ायदा होने लगा और यहाँ पे दास तो कहेंगे ना कि भाई हमें बहुत ज़्यादा परेशान किया जा रहा है, हमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, अब तो वो कुछ तो आवाज़ उठाएंगे। और साथ में मालिक भी सोचेंगे कि हम कितने दासों को पालेंगे, कितना उनको देंगे, ठीक है, उन उनका पूरा हमारे ऊपर है रिस्पॉन्सिबिलिटी एक टाइप से, है ना। तो अब अब थोड़ा सा रिफॉर्म होगा। ये जो जितनी भी बातें बताई है ना मैंने प्रॉब्लमेटिक वाली, तो इसे हम क्या कहेंगे, एंटीथीसिस, ठीक है। अब ये वाली स्टेज हो गई वाद, है ना, ये कुछ समय पहले संवाद थी जब ये वाद रहा करता था। अब ये अब ये क्या हो गई, फिर से वाद बन गई, फिर से थीसिस बन गई। अब एंटीथीसिस क्या आ गए, यही सारे कि दासों को कितना रखेंगे, ये भी आ, ये भी विरोध कर रहे हैं कि आप हम पे पूरा आधिपत्य जमा करके रखे हुए हैं ना, हमें बिल्कुल भी स्वतंत्रता नहीं है, आज़ादी नहीं है हमारी खुद की। तो इस तरीके से इन्होंने अब यहाँ पे क्या किया, एक नई स्टेज आ गई जहाँ पे खेती को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिल गया, खेती में लोग एक्सपर्ट हो गए, ठीक है, नए नए इंस्ट्रूमेंट भी आ गए, हल जोतना भी आ गया, सब कुछ आ गया। तो इस स्टेज तक आते आते ये जो दास थे ये आज़ाद हो गए। अब ये क्या बन गए, आज़ाद तो हो गए, अब ये इनके चंगुल से जो छूट गए, लेकिन थे तो वही ना, थे तो दास ही, जो कि अब नए स्टेज में आकर के क्या बनेंगे, अर्धदास किसान, यानी कि सर्फ्स, है ना, जिसे आपको समझाने के लिए मैंने हाफ स्लेव पीजेंट कहा था, है ना, पीजेंट ही हैं बट हाफ स्लेव हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे खेती को बढ़ावा मिला, है ना, खेती लोग करने लगे। और यहाँ पर अब क्या हुआ, जिनके पास भूमि थी उनको ज़मींदार या लैंडलॉर्ड या फ्यूडलिस्टिक कहा, फ्यूडलिस्ट सॉरी फ्यूडल लॉर्ड्स कहा जाने लगा, है ना, फ्यूडल लॉर्ड्स और लैंडलॉर्ड भी कह सकते हैं, ज़मींदार, है ना, इनको कहा जाने लगा। और उनके ज़मीन पर जो काम करते थे उनको क्या कहा जाने लगा, सर्फ कहा जाने लगा या अर्धदास किसान, ठीक है। अब इन अर्धदास किसानों की भी हालत इन दासों से बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, मतलब थोड़ी सी इम्प्रूव हुई थी कि यहाँ पे उनको थोड़ी अपनी अपनी फैमिली के साथ रहने की आज़ादी मिल गई थी अपने घर पे, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इनको एक्सप्लॉइट करने की पूरी प्लानिंग थी कि इनको अब क्या करना पड़ेगा, चाहे अब इनको ज़मींदार की ज़मीन पर खेती करनी पड़ेगी और उसके बदले उन्हें जो मजदूरी मिले या जो थोड़ा सा पार्ट मिल जाए, है ना। और उसमें जो भी पार्ट मिलेगा उसका उन्होंने उन्हें टैक्स भी पे करना है, लगान वगैरह, ठीक है। उसके आ, उनकी ज़मीन पर खेती करने के बदले उन्हें लगान भी देना पड़ेगा। और चाहे कोई भी आपदा आ जाए प्राकृतिक, चाहे बारिश ना हुई हो, चाहे सूखा पड़ गया हो, है ना, चाहे बाढ़ आ गई हो, फसल चाहे हुई हो आपकी, अच्छी हुई हो, ख़राब हुई हो, कोई कोई मतलब नहीं है फ्यूडल लॉर्ड्स को, लैंड लॉर्ड्स को या ज़मींदार को आपको टैक्स पे करना ही करना है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ, अब देखो ये तो इनके लिए गनीमत है कि ये क्या कर रहे हैं, इनकी लैंड पर प्रोडक्शन करने का काम कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो इन्हें अनाज फिर भी मिल ही जाएगा। और यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हो आप, तो मालिक देगा दास को, ज़िंदा रखेगा, है ना। लेकिन यहाँ हर जगह जो दास बन गए, अब किसान बन गए, तो अभी भी इनकी हालत ख़राब ही है, बट कुछ कुछ आप देखो अभी अनाज इनके हाथ से निकलता जा रहा है, अभी देखना, ठीक है। तो अब ये वाली कंडीशन जब हुई तो इस तरीके की कुछ सिचुएशन थी। अब इस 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 स्टेज को फ्यूडलिज्म कहा जाने लगा, ठीक है, सामंतवाद कहा जाने लगा या फ्यूडल सिस्टम, है ना, सामंतवादी व्यवस्था, फ्यूडलिस्टिक सिस्टम, कुछ भी बोल सकते हो। फार्मिंग फार्मिंग यहाँ का क्या था, मीन्स था, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, खेती यहाँ का उत्पादन का साधन था, ठीक है। ये इस स्टेज का, इसकी वजह से रिलेशंस ये बने और एक नया स्टेज आया ये, ठीक है। अब क्या हुआ, धीरे धीरे ये स्टेज भी बदली, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हुआ, साइंस आ गया, ठीक है। अब सोचने लगे लोग हम कैसे क्या करें, कम मेहनत में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करें, कैसे हमें लोगों को अपनी अपनी चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट ना करनी पड़े फ्री में, कि हमारे यहाँ खेती कर रहे हैं और हम उन्हें अनाज दे रहे हैं, ठीक है। तो अब धीरे धीरे यहाँ पे यहाँ पे क्या आया, आ, आपका इकोनॉमी वाला सिस्टम जिसमें आ, मुद्रा आई, है ना। तो यहाँ पर अब साथ में क्या आ गया, मशीन्स आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे खेती से क्या करने लगे, खेती से बदल करके हमने अपने प्रोडक्शन के मीन्स क्या कर लिए, मशीन एंड इंडस्ट्रीज़, है ना, इंडस्ट्रीज़ में अपने मशीन्स वगैरह लगा लिए। अब क्या है, ज़रा सी, बस ज़रा से इंसान चाहिए, उससे बहुत सारा प्रोडक्शन हो जाएगा, क्योंकि मशीन चलाना है बस, है ना। अब किसी को हाथ से कोई काम नहीं करना है, बस मशीन को सारा काम करवाना है। तो यहाँ पे अब क्या हुआ, आपके जो प्रोडक्शन के मीन्स थे, यानी कि उत्पादन के साधन थे, वो मशीन बन गए और उसकी वजह से एक नया रिलेशन स्टैब्लिश हुआ सोसाइटी में, ठीक है। और हमेशा सोसाइटी में आप देख रहे हो दो दो वर्ग बन रहे हैं, ये वर्ग हैं, ये क्लास हैं। कभी मालिक दास हुआ, कभी ज़मींदार अर्धदास किसान हुआ, कभी बुर्जुआ, अब सर्वहारा आ गया, है ना। तो एक हमेशा जिसके पास सारे रिसोर्सेज है और एक जिसके पास नहीं है रिसोर्सेज प्रोडक्शन के, वो उसको एक्सप्लॉइट कर रहा है। हर स्टेज में हो तो यही रहा है और जो एक्सप्लॉइट हो रहा है वो हर एक स्टेज में आकर के एक्सप्लॉइट ही हो रहा है, उसकी कंडीशन अच्छी नहीं हो रही है, बल्कि दिन ब दिन आप देख रहे हो हर स्टेज में खराबी होती जा रही है। अब देखो यहाँ पर वो किसान बन करके कम से कम खेती कर रहे थे, अब इनके हाथ से ज़मीन चली गई क्योंकि अब यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ लग रही थी, अब यहाँ पे खेती नहीं हो रही थी, अब उनको कोई अनाज नहीं मिलेगा। अब वो पैसे कमाएँगे तब जा कर के अनाज अगर उन्होंने ख़रीदा तो अनाज मिलेगा, वरना उन्हें कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो अब यहाँ पे मशीन्स आ गई और उसकी वजह से एक नया रिलेशन स्टैब्लिश हुआ जिसे हम कहते हैं बुर्जुआ और सर्वहारा, ठीक है, बुर्जुआजी, बुर्जुआजी या प्रोलेटरिएट, ठीक है, स्पेलिंग देख लीजिएगा, प्रोलेटरिएट एंड बुर्जुआजी, ठीक है। बुर्जुआजी यानी कि बुर्जुआ जिसके पास आपका सारा रिसोर्सेज था प्रोडक्शन के, जो ताकतवर थे सोसाइटी में, और प्रोलेटरिएट यानी कि जो शोषित वर्ग थे जिनका एक्सप्लॉयटेशन हुआ था सोसाइटी में, ठीक है, जो एक्सप्लॉयटेड थे उनको सर्वहारा बोला गया, है ना। सर्वहारा यानी कि अब वो हर चीज़ से हार चुके थे, अब इनके पास कोई खेती नहीं थी, अब इन्हें मशीन में जा कर के अपना श्रम बेचना पड़ेगा, अब उन्हें अपना शारीरिक श्रम, अपना अपना फिज़िकल लेबर देना पड़ेगा, उससे उन्हें कुछ पैसे मिलेंगे और उस पैसे का अगर वो अनाज खरीद पाए तो ठीक है, है ना, या किसी एक्स उन्होंने किसी से कर्ज़ लिया है तो वो पैसे भी चले जाएँगे, ठीक है। तो मतलब बड़ी ज़्यादा कंडीशन, अब और भी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो गई थी यहाँ पर, ठीक है। तो अब इस स्टेज को क्या कहा जाने लगा, कैपिटलिज्म, जहाँ पे कैपिटल आ गया था, जहाँ पे पूंजी आ, पूंजीवाद आ गया था। अब यहाँ पर पूंजीपति क्या करते थे, बुर्जुआ कहलाते थे, जिनके पास सारी मनी था और वो इंडस्ट्रीज़ लगाते थे और वो कोशिश करते थे कि कितना ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रॉफिट ले सके, ठीक है। वो क्या करते थे, अपनी फैक्ट्रीज़ में वर्कर्स रखते थे, उनसे उनका शारीरिक श्रम, उनसे उनका लेबर लेते थे और उससे क्या करते थे, अपनी मशीन्स के थ्रू प्रोडक्शन करवाते थे। और क्या करते थे, मान लो एक एक श्रमिक ने, एक लेबर ने सौ रुपये का श्रम करके सौ रुपये का, सॉरी, श्रम करके सौ रुपये का प्रोडक्शन किया, कोई सौ रुपये की सामान बना दी। अब उसे इसका मेहनताना क्या मिलेगा, सिर्फ पाँच रुपये या दस रुपये, है ना? तो इस तरीके से सौ रुपये का काम किया, मान लो दस रुपये उसने सिर्फ दे दिए किसको, लेबर को, और बाकी प्रोलेटरिएट ने अपने पास कितने रखे, नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी। तो जब नाइन्टी रुपीज़ रख लिए तो वो उसका प्रॉफिट हुआ, और इसी को मार्क्स क्या कहते हैं, अतिरिक्त मूल्य, यानी कि सरप्लस वैल्यू, ठीक है। मतलब सौ रुपये का काम किया, दस रुपये दिए, नब्बे रुपये अपने पास बचा लिए, तो ये आपका सरप्लस वैल्यू हो गया किसका, कैपिटलिस्ट का या बुर्जुआ का, ठीक है। तो सरप्लस वैल्यू के थ्रू वो प्रॉफिट पे प्रॉफिट कमाए जा रहा था, और जितना प्रॉफिट कमा सकता था अनंत, ठीक है, मतलब जिसकी कोई सीमा नहीं है उतना प्रॉफिट वो क्या कर रहा था, कमा रहा था, और उसे कोई मतलब नहीं था कि उसके वर्कर की क्या कंडीशन है, उसको वर्कर की क्या प्रॉब्लम है, उससे उससे कोई मतलब नहीं था, ठीक है। और वर्कर का कोई भी सिक्योर वर्क सिक्योरिटी नहीं था, कोई हॉलीडेज़ नहीं थे, वो उससे मतलब जितना चाहता था उतना श्रम ले रहा था। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो गई किसकी, प्रोलेटरेट क्लास की, सर्वहारा वर्ग की। तो इस इस इसका रिज़ल्ट क्या हुआ, इसका रिज़ल्ट क्या हुआ, कुछ एक सोसाइटी मान लो इतनी बड़ी है तो उसके कुछ ही लोग ये हैं, इनके पास सारी कैपिटल का सेंट्रलाइजेशन हो गया, सारी पैसा इनके पास आ गया और बाकी लोग क्या है, भूखों मर रहे हैं। तो तो इनकी संख्या बढ़ती जा रही थी भूखे वालों की, है ना, सर्वहारा वालों की, प्रोलेटरेट वालों की संख्या बढ़ती जा रही थी। इस इस दशा को मार्क्स ने क्या कहा, पोलराइजेशन, यानी कि दरिद्रीकरण, है ना, गरीबी हो रही थी, ठीक है। सॉरी सॉरी पोलराइजेशन मतलब होता है ध्रुवीकरण, गरीबी वाला भी दूसरा मतलब मतलब एक एक क्लास जिसके पास सब कुछ है, एक क्लास ये, एक क्लास ये जिसके पास कुछ नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से पोलराइजेशन हो रहा था कि ये एक क्लास हो गई और ये एक क्लास हो गई, तो ये एक पोलराइजेशन हुआ सोसाइटी की, ये एक कंडीशन बन गई, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या थी, पॉपुराइजेशन की, यानी कि एक है जिसके पास सब कुछ है, बहुत सारा पैसा है, एक है जो भूखे मर रहा है, तो ये इनकी संख्या बढ़ती जा रही थी, तो जिसकी वजह से इसे, इस कंडीशन को उन्होंने क्या कहा, पॉपुराइजेशन या गरीबीकरण। एक तो ये गरीबी, गरीब भी है और ये अलग भी हैं, इनसे, इनसे अलग हैं ये लोग, तो ये क्या है, ध्रुवित भी हैं, पोलराइज भी हैं, है ना। और एलिनेशन भी यहीं पे आता है, तो एलिनेशन का बढ़िया सा वीडियो एक अलग आपको मिल जाएगा डिटेल में, तभी वो आपको समझ में भी आएगा। तो यहाँ पे इनका ये जो सर्वहारा वर्ग है, इनका एलिनेशन भी हो रहा था, ठीक है।
तो इस तरीके की कुछ कंडीशन इस वाली स्टेज में बन गई, ठीक है। तो इस तरीके से जो रिलेशंस ऑफ प्रोडक्शन में आप देख रहे हो बहुत सारे अलग-अलग क्लासेस, आप अलग-अलग वर्ग, वर्ग आप देख रहे हो, है ना। वर्ग भी है, मालिक दास, ज़मींदार, अर्धदास किसान, बुर्जुआ, सर्वहारा। तो इस तरीके से इन्होंने कहा, मार्क्स ने, कि ये जो सर्वहारा वर्ग है अब तो ये सब कुछ हार गया है, ठीक है। अब ये कहते हैं कि ये अब क्या करेगा, एक टाइम ऐसा आएगा जब ये अपनी ताकत को पहचानेगा, इसको पता चलेगा कि ये जो बुर्जुआजीज है ये इन्हीं की वजह से ज़िंदा है, सर्वहारा की वजह से, क्योंकि ये इनके यहाँ जाकर के काम कर रहे हैं। इनको अपनी ताकत का एहसास ही नहीं है। इनको लगता है कि अगर हम इनके यहाँ जाकर के काम नहीं करेंगे तो हम खाएंगे क्या। इनके अंदर एक फॉल्स कॉन्शियसनेस है, है ना। तो क्या करते हैं ये लोग, मार्क्स बताते हैं कि ये लोग क्या करेंगे, सर्वहारा वर्ग एक दिन जागेगा, इसकी चेतना का उदय होगा और ये क्या करेगा, सारे कैपिटलिस्ट को, सारे पूंजीपतियों को, सारे बुर्जुआजीज यानी बुर्जुआ लोगों को क्रांति करेगा और इन सब का खात्मा कर देगा, इन सब का विनाश कर देगा और सोसाइटी फिर से इक्वल हो जाएगी। जैसे यहाँ पर थी, यहाँ पर कोई वर्ग नहीं था, कोई क्लास नहीं थी, कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी का, आ, का आ, आपका कॉन्सेप्ट नहीं था। फिर से एक ऐसी ही कंडीशन आ जाएगी जिसमें सर्वहारा वर्ग का शासन होगा, जिसकी जितनी आवश्यकता होगी उसको उतनी चीज़ें मिलेंगी, उतने रिसोर्सेस मिलेंगे, सबको अपनी स्किल के हिसाब से काम मिलेगा, वो काम करेंगे और प्रोडक्शन में अपना हाथ बटाएंगे। सोसाइटी में कोई भी विभाजन नहीं होगा, कोई भी ऊंच नीच का कॉन्सेप्ट नहीं होगा, संपत्ति का जो है आ, कोई भी बंटवारा नहीं होगा, कोई किसी को संपत्ति नहीं मिलेगी, सबकी संपत्ति होगी, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि साम्यवाद की दशा आएगी, एक नया स्टेज आएगा जिसे हम साम्यवाद कहेंगे, ठीक है। अब देखो ज़मींदार जो थे, ज़मींदारों को जिनके पास साइंस आ गया था, जिन्हें साइंस की नॉलेज आ गई थी, उन्होंने अपनी फैक्ट्रीज़ बना ली और उन फैक्ट्रीज़ फैक्ट्रीज़ का स्टैब्लिशमेंट करके बहुत सारा प्रॉफिट कमाने वाले लोग क्या बन गए, कैपिटलिस्ट बन गए या बुर्जुआ बन गए। तो इन बुर्जुआ ने ज़मींदारों का खात्मा कर दिया। अब वैसे ही ये जो आपके सर्वहारा वर्ग हैं ये फिर से कैपिटलिस्ट को, अब ये लोग कैपिटलिस्ट को हटाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक नया स्टेज आ जाएगा जिसे हम कम्युनिज्म या क्लासलेस, जिसमें क्लासलेसनेस होगी, वर्गविहीनता होगी, कोई वर्ग नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने सोसाइटी का एक भौतिकवादी व्याख्या प्रस्तुत किया, एक मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट प्रस्तुत किया। एक भौतिकवादी व्याख्या क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इन्होंने हर एक स्टेज को कहा है कि प्रोडक्शन प्रोडक्शन की वजह से स्टेजेस और रिलेशंस बदले। तो पूरा हिस्ट्री किस पे बेस है? प्रोडक्शन पे, means of production, sorry means of production. और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन क्या है आपका? मटेरियल है, है ना, कोई विचार नहीं है, कोई नॉन मटेरियल थिंग नहीं है। नॉन मटेरियल थिंग क्या होता है? अभौतिक चीज़ें क्या होती हैं? आपकी आत्मा, विचार, ये सारी चीज़ें। पर यहाँ पर आत्मा, विचार, एनलाइटनमेंट जैसी कोई चीज़ नहीं बात की इन्होंने। इन्होंने कहा चीज़ें बदल गई जिससे हम उत्पादन कर रहे थे। तो ये क्या है? एक मटेरियल थिंग है, एक भौतिक चीज़ है जिसे हम देख सकते हैं। तो इसीलिए पूरी हिस्ट्री इन्होंने मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पे, यानी कि उत्पादन के साधनों पे बेस कर दी। इसी की वजह से हम क्या कहते हैं, इन्होंने हिस्ट्री का एक मटेरियलिस्टिक एक्सप्लेनेशन दिया, एक इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या प्रस्तुत की। और इस कॉन्सेप्ट को हम क्या कहते हैं? Historical_Materialism या ऐतिहासिक भौतिकवाद। तो आज के लिए इतना ही। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।